साहिबे कमाल साहिब शिरीगुरू गोबिल सिंग महराज जी के 350 साल प्रकाशपर्प को लेकर देश भर में आयोजकों का दौर जारी है इस पीच शिरीपटना साहिब में भवे आयोजन किये जा रहे हैं जिसमें एक हजार के करीब शिर्धालों ने शिर्कत की साथ ही एक ट्रेन अमरी सर से शिरी पटना साहिब के लिए रवाना की गई इस मौके पर अमरी सर के डी सी शिरी बसंत गर्भ भी मौचूद हुए वही उन्होंने इस ट्रेन को हरी जंडी दिखा कर रवाना किया आज ये स्पेशल ट्रेन जो के अमरी सर तो पटना साहब शर्दालों नो लेके जाएगी आज उन्हों रवाना कीता गया है ए ट्रेन लगपग चाली गंटे दा सफर प्या कर दे हुए आज चालके पटना साहब पहुचेगी इस वेच अमरी सर दे अथे तरंतार अरंजलियां दे हलकियां दे शर्दालू जड़े ने वो सवार हुए ने अथे पटना साहब विखे दर्शन दिदार करन तो बाद ए ट्रेन वापस अमरी सर विखे आएगी इस ट्रेन दी खासियत है कि शर्दालू नो किसे किसम दा कोई खर्चा करना नी पएगा इस दे वेच आउन जान दा खर्चा सारा खाने दा खर्चा उते रहन दा खर्चा ते दर्शन दा खर्चा सारा खर्चा पंजाब सरकार ने मुकमतरी साब ने बीडा चक्या है असी ये आस कर दे हैं कि ये ट्रेन दे नाल पंजाब दे लोगा नू पतना साफ दे दर्शन करन दे वेच सहूलियत हुएगी आते जड़ा बहुत ही वड़ा साड़े तिनसो साले दा जड़ा तिहार आया है जड़ा एक उकेशन आया है उनू लोग मना आके जड़ा है अस्टे कर दे दा जोगतना साफ दे जारे हैं वे यात्रावस्त करन दे जारे हैं असी बहुत आम धर दिय गई हैं सदार परकासिंग बादर जिग इसकीम वाफे ते मन्तरी लोगा नू जोग रहा है खचके नहीं जा सकते उन्हों फ्री यात्रा वर दे वेचे फ्री राश अजी एके इसे स्कीम देदी नहीं, तो प्रकासिक जी बादर अनील जोसी की बनार सुझी जो कि बहुत अननांद जायक सी है, आज जासी दूसरी बार पटना साभ मु जा रही है, समूस अनतरा जाहनों बहुत अननांदा आरे है, बहुत मजा रही है